किसा की देख रहे हो अटेकिंग तो इसकी बहुत टगड़ी है किसका ना टाइट करना आजा आजा तो मार के दिखा हेलो गाइज तो कैसे है आप लो वेलकम बैक तो एनेदर गेम प्ले वीडियो ओफ आर्क सर्वाइवर तो गाइज जैसा कि आपने पिछली वीडियो में देखा था कि हमने एक रैप्टर को टेम कर लिया है तो आज की वीडियो में हम उसे टेस्ट करेंगे उसकी स्पीड अटेकिंग पावर और उसकी एबिलिटीज क्या क्या है तो गाइज वीडियो को एंट तक जरूर देखना और अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी दिल्चस और पनी वीडियो के लिए तो गाइज पहले हम कर लेते हैं रैप्टर की सेडल अनलॉक तो गाइज सेडल अनलॉक हो चुकी है चलो अब रैप्टर की सेडल को क्राफ्ट कर ले तो भाई रैप्टर की सेडल क्राफ्ट हो चुकी है चलो भी से रैप्टर को पहनाते हैं और टेस्ट करने के लिए निकलते तो हम अपने बेश से भारा चुके है रैप्टर की स्पीड तो सही है साथ साथ इसका जंप भी बहुत है जलो चलके इसका अटेकिंग पावर और देख लेते हैं जलो ट्राइशेर टॉप्स के पास चलकर इसका अटेक चेक करते हैं तो भाई जैसा की देख रहे हो तो हमार के देखा खत्म बाई बाई टाटा गुट बाई गया तो गाईस ये तो हो गया है फिनिश अब कोई और सिकार ढूंडते हैं तलो सामने दो ट्राइशेर टॉप्स दिख रहे हैं उन्हें भी किल कर देते हैं एक मिनट रुको ये कौन सा नया डाइनो स्पॉन हुआ है चलो पहले इसे स्पाई गिलास से देख लेगी कि कितनी लेवल का कौन सा डाइनो है तो गाईस ये तो सिर्फ लेवल 6 का है चलो इसके लिए केज बनाते हैं और फिर इसे टेम कर लेंगे तो केज बनाते हुए मैं इसे कर देता हूं फास्ट पारवर्ड उससे पहले अपने बेस पे चलते हैं और क्राफ्ट कर लेते हैं वाल फैंस और डाइनो डॉटॉ आव झाला हुआ झाला है तो तो बनाते हैं और कारवर्ड कर लिएपा साथ शेओ आपे ज़्यां पहले झाला हुआ है विल्लोह नख इसेँ लिए नखीस वाला है उबड़ को उब हैं वाला है तो याला है पूलोह को अपनाते हैं जिए ठाव पार हैं जर ब catalog तो हैं जर य यूब कर घेन ऊर्णीघ किस पानिय ग्cture मार्णिया किसे अडरेन किसा टेप्स前ती आटक किसा भड़ा सप्किल अपीद अपानिध इस ब siè्णब आ अटक मेना है सो गाइस केज तो बना लिया मैंने अब उस दाइनों को ढूंडते है कि वो कहां पर गया अब भाई अब हम ट्रेन डॉन को लेकर चलते हैं अगर वह इसके बाद भी नहीं मिला तो हम बनाएंगे फिर ओसम इस्पाई ग्लास और उसके लिए हम जाएंगे क्वार्ड कलेक्ट करने के लिए बहुत ढूंडने के बाद भी वह डाइनों हमें नहीं मिला चलो असम इस्पाई ग्लास बढ़ना लेते हैं उसके लिए हमें क्वार्ड चाहिए उसकी लोकेशन 7545 है सायद और बाकी वहां जाके देखिए उस लोकेशन पर क्वार्ड है या नहीं क्वार्ड ऑप खिल्डे नहीं कि वहां खरते हैं रव जिए लोकेशन अफ़ी है और टी रॉ को सिख रड़ना है कर दो आ्रोट एनो कर दो कि अजड़ सक्रोंदेट पर नगे लुका हुए हुए लगा हुए लगवा हुए हुए लगवा हुए वबिसलो कि अःदेर!! तो बाई ओसम स्पाइग लास क्राफ्ट हो चुका है चलो भी से यूज़ करके देखते कि ये कैसे काम करता है पहले हम अपने ट्रेनर डॉन को लेकर आसमान में चल और वहाँ पर फिर ओसम स्पाइग लास को ओन करके देखेंगे तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो जितने भी डाईनो हमने टेम कर रखे हैं वो सब ग्रीन में दिख रहे हैं और बाकी वाइट दिख रहे हैं चलो अब उस डाईनो को ढूंडते हैं जो हमसे खो गया था और फिर उसे हम टेम कर ही लेगें जाए है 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 फाइनली हमें हमारा डाइनो मिल गया तो अब इसकी हेल्थ और टॉर्पो मीटर देख लेते हैं कितना है इसकी हेल्थ तो 870 है और टॉर्पो मीटर 1.2 क चलो अब इस पर अटेक करके इसे अपने पीछे दोड़ाते और केज के पास ले जाकर इसे टेम कर लें अश्पूद इसे मेर्फ़ते हैं कि है और ये जाले इसव dif और टॉर्प्ट स्टूँना फसे नहीं वहले नहीं जाता है अबधे और मज européना ये को शी जफ़ी पर तेक बचले श्वाद hayat मां अबदानe कärिक ये जाई मिल हर शवत Gंझोशने माफaina कि है भnhे खरना अबद च बाब झालोब एक झालोबिशी घालोब एक झालोब लाब बिए्टार प्तयों लाट रपा ठालोब बालोब बुट में लाट घजए्टास जए्टास बालोबिशीया लुट कर दो हम आ जिए लेगेट सुटाई अना मॉट Dziękuję जए घ जए है झालो यद फ्टार्टास यह हो गया, अन्कॉंसियस अब इसके लिए बैरी लेकर आते हैं और इसके इंवेंटरी में रख देते हैं तक यह टेम हो जाए और बागी मिलते हैं टेम होने के बाद सब्सक्राइब इसके अपने बेस पे ले जाके इसकी सैडल बनाते हैं और फिर इसे टेस्ट करते हैं कि इसकी स्पीड डेमेज क्या क्या एबिलिटीज तो पहले हम कर लेते हैं इसकी सैडल अनलॉक और अब कर लेते हैं इस जलो उसे डाइनो का चलते हैं तो डाइनो के पास चलते हैं तो भांगी मिलता हूं में नेक्सट वीडियो बहुत होने वाला है तो जल्दीशі के चैनल को सब्स्क्राइब कर लो नॉट्फिकेशन ओन कर लो